सब्स्राइब कीजिए और बेल आइकोन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मिले हमारी वीडियो के नॉटिफिकेशन सबसे पहले नमस्ते दोस्तों मैं हूँ शिवम गहीरे और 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 आपका सौगत है तो आज की दो मैं आप सभी को बताने वाला हूँ दोस्तों एक ऐसा तरीका जिसकी मदद से आप अपने कॉलिफिकेशन का रिज्यूम या फिर बायो डाटा का फॉर्मेट बहुती अच्छे से बना सकते हो एक प्रोफेशनल तरीके से मतलब एक प्रोफेशनल रिज्यूम अगर आपको वह जानना होगा तो इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेके इन तक जरूर वाच कीजिए तो आईए शुरू करते हैं तो इस पर्टिकुलर वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी को एक बात यहां पर क्लियर कर देना चाहूंगा दोस्तों इस टॉपिक पर जो है हमने अल्रेडी वीडियो बनाई थी दोस्तों एक बार तो उस वीडियो में हमने बताया था किस तरह आप मैंडूली तरीके से अपने रिज्यूम को डिजाइन कर सकते हो MS Office में ठीक है बहुत ही अच्छे से और उस वीडियो पर जो है दोस्तों 150 के से भी ज्यादा अच्छा व्यूज आया था मतलब अच्छा रिस्पांस आया था तो आपने वो वीडियो वाच नहीं की होगी तो आप उपर आय बटन दिखाई दे रहा होगा उस पर क्लिक करके सिंपल उस वीडियो को वाच कर सकते हो ठीक है तो चलिए इस वीडियो में मैं आप सभी को एक अजसा तरीका बताने वाला हो दोस्तों अगर आपको प्रोफेशनल रिज्यूम बनाने के बारे में जीरो नॉलेज भी तो है वो अपने रिज्यूम का एक प्रोफेशनल फॉर्मेट बना सकते हो तो चलिए मैं आप सभी को वह तरीका बता देना चाहूंगा तो उसके लिए सिंपल आपको वेब्राउजर में आ जाना है और यहां पर न्यू टैब में आने के बाद में आपको एक वेबसाइट म टैप में एक फॉर्मेट यहां पर ओपन हो जाएगा दोस्तो तो उपर के सब्साइड में आपको जो बार दिखाई दे रहा होगा दोस्तो यह यहां पर इस पार कर हम बात कर लेते हैं तो सिंपल में आप सभी को इन शॉट में यह समझा देना चाहूंगा यहां पर जो है पर क्लर को अप्शन है यहां से णे तेख्ट के और यहां पर इस तो आपको यह दिखाई दे रहा होगा है यहां पर किस साईस दी गई है दोस्तो आप यहांसे 3 डे में cइड direkt करें के रिग सकते हो इहां पर आपको सीउक्ष दिखय दे रहा होगा दोस्तो जैसी कि इस section में है pictures, आप अपने resume में क्या-क्या रखना चाहते हो, वो आप यहां से mark कर सकते हो, जैसी कि हम pictures रखना चाहते हैं, pictures को हम mark करते हैं, अगर हम नहीं रखना चाहते हैं, तो इसे हम unmark कर देंगे, तो आप यहां पर देख पागे, back side में हमारा pictures का option यहां से हट तो इसे हम unmark नहीं कर सकते हैं, लेकिन कुछ options जो है जिने हम हटा भी सकते हैं, तो professional specialities को भी हम हटा सकते हैं, कुछ इस तरीके से, तो आपको जो options यहाँ पर रखने हैं, जो यहाँ पर आपको रखना है, वो आप रख सकते हो अपने resume के type में, मतलब अपने हिसाब से, यहाँ जो है वो हमारे page की size होती है, A4, जो की हमारी xerox का page होता है, white color का ठीक है, जिस पर हम print करते हैं, तो यह कुछ basic चीजे थी दोस्तों, जो मैंने आपको बता ही है, तो चलिए, अब भी हम देखते हैं, किस तरह हम resume को edit कर सकते हैं, यहाँ पर आपको जो option दिखाई दे रहा हो गया कि दोस्तों, यहाँ पर आप यहाँ पर हमारा name आप रख सकते हो, जैसी कि हम यहाँ पर दिखते हैं, हमारा name, ठीक है, शीवन गही रहे है, यहाँ पर हमने name रिख दिया है, तो सजी कि हम इसे select करेंगे, यहाँ से आप चाहों तो color भी change कर सकते हो, ठीक है, कुछ इस त यूटूबर यहां पर हम दाल देते हैं for example में आप सभी को दिखा रहा हूं या फिर आप जो है अपने हिसाब से यहां पर इडिट कर सकते हो यहां पर पर सब्सक्राइब नीचे आओगे तो यहां पर आप डेट आप बर्द भी चूज कर सकते हो जैसे कि हम for example रख लेते हैं 08 11 1994 ठीक है कुछ इस तरीके से for example हम रख लेते हैं नेशललिटि में हम रख लेते हैं इंडियान इंडियान यहां पर हम ताइप कर देंगे और एडस में हम जो है एड müंहें यहां पर आडरेस में डालते हैं यय्यूटूब को चारра टीक है youtube.com आपको यहां पर अपना एड्रेस दालना है तो हम हमारा business email यहाँ पर डाल देते हैं जैसे कि shivamgahire.666 at the red gmail.com उसके बार में नीचे आपको दिखाए दे रहागा phone number तो यहाँ पर आपको phone number डालना है तो आप डाल सकते हो या फिर इसे आप remove भी कर सकते हो for example हमारा YouTube का number है हम वहीं यहाँ पर डाल देते हैं जैसे कि plus 91 हमारा country code उसके बाद में 8698633289 जो कि हमारा YouTube का number है ठीक है और WhatsApp पर भी है तो उसके बाद में आप उपर के साइड में आगे तो यहाँ पर आपको professional experience दिखाई दे रहा होगा दाल सकते हो अपने हिसाब से जो आपका qualification है उस तरीके से थीक है employer यहाँ पर हम दाल देते हैं तो employer में हम दाल देते हैं कोई भी यहाँ पर जैसे कि YouTube हम दाल देंगे for example ठीक है यहाँ पर आपको उसकी detail देनी है कुछ चीज तरीके से और यहाँ पर आपको नीचे ड्रैक करते हैं अगर आप professional experience में और कोई चीज़े एड करना चाहते हो तो यहाँ पर आपको प्लस का sign दिखा दे रहा होगा simple आप उस पर click करके और experience यहाँ से आप अपना add कर सकते हो और अगर आपको remove करना होगा simple आप remove कर click कर दिजिए मतलब minus button पर click कर दिजिए उसके बाद में आप नीचे के side में देख पाऊगे education यहाँ पर डिग्री डाल सकते हो यहाँ पर school डाल सकते हो जैसे कि आप यहाँ पर डाल सकते हो education में for example SSC ठीक है for example SSC school का नाम आप यहाँ पर दे सकते हो for example मैं आप सभी को दिखाने के लिए यहाँ पर कुछ भी डाल देता हो youtube school चलिए ठीक है youtube college for example हम कुछ भी यहाँ पर डाल देते हैं ठीक है for example कुछ इस तरीके से हमने हमारे resume को format किया आप चाहो तो बहुत सारी चीज़े यहाँ पर add कर सकते हो section में आके आप अगर देखोगे तो यहाँ पर बहुत सी चीज़े आप edit कर सकते हो दोस्तों और अपने resume में add कर सकते हो उसके बाद में यहाँ पर आपको for example finally resume इस तरीके से design हो जाने के बाद में आपको यहाँ पर preview देखता है और आप बीच में भी preview देख सकते हो कुछ इस तरीके से तो preview आपको कुछ इस तरीके से नजर आएगा हमारे resume का ठीक है तो आपने resume design किया है दोस्तों उसका preview कुछ इस तरीके से आपको नजर आएगा for example मैं आप सभी को बता रहा हूँ तो इस resume की जो है आपको PDF format यहाँ पर download कर लिनी है जो आपको यहाँ पर arrow दिखाई दे रहा होगा download PDF का तो simple आपको इस पर click कर देना है इस पर आप जैसी click करोगे तो यहाँ पर जो है आपकी PDF download हो जाए तो जैसी कि आप देख पाओगे यह PDF हमने open की है तो कुछ इस तरीके से हमना हमारा format यहाँ पर बना है दोस्तो रिजियूम का आप यहाँ पर देख पाओगे तो यहाँ पर हमने जो है basic चीज़े ही add की है दोस्तो आप चाहो तो अपने तरीके से अपने qualification की हिसाब से आप बहुत सारी चीज़े add कर सकते हो और यह एक बहुत professional resume लगता है दोस्तो कुछ इस तरीके से अगर आप design करते हो तो ठीक है और इस PDF को आप प्रेंडराव में ली जाकर बाहर से print बहुती आसानी से ला सकते हो ठीक है तो यह एक simple way था दोस्तो professional resume बनाने का जो कि मैंने आप दोस्तों के साथ share कीजिए और ऐसी और वीडियोस पाने के लिए आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लिया है तो मैं जल्दी मिलता हूं आपसे next video में तब तक के लिए bye bye thank you so much कर दो